तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे Tricium XT Tablet के बारे में। अब बात करेंगे इस टैबलेट के फ़ायदे, नुकसान क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, क्या डोज है, तो सारी जानकारी दूंगा। तो वीडियो जो है पूरा देखिए देखिएगा शुरू से लेकर आखिरी तक। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्राइस से शुरुआत कर लेते हैं। तो करीब थ्री फोर्टी एट रुपीज़ में ये आपको तीस टैबलेट मिलती हैं। तो प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो उधर मैंने आपको बताया है। अब भाई ये है कोरोना रेमेडीज़ की, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी, काफ़ी अच्छा ब्रांड है, बहुत ही बढ़िया ब्रांड है ये। अब इसको कहाँ से ख़रीदना है तो कोई भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर से आप ट्राई कर सकते हो, मिल जाएगी ये। और नहीं मिलती है तो गूगल पर सर्च करके देख सकते हो, बहुत सारी फार्मेसी वेबसाइट इसको डिस्काउंट के साथ सेल करती हैं। अब चलिए इंग्रेडिएंट के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि इसमें क्या क्या है। तो देखिए इसमें आपको calcium मिलेगा जो कि टू फिफ्टी एम जी में रहेगा। इसके अलावा विटामिन डी थ्री है जो कि एट हंड्रेड इंटरनेशनल यूनिट में रहेगा। तो इस प्रकार से इसमें दो इंग्रेडिएंट हैं, या फिर हम बोले तो calcium और विटामिन डी थ्री की जो है भाई क्या है, ये मेडिसिन है। तो चलिए फ़ायदे के बारे में बात करें तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और बहुत ही अच्छे अच्छे फ़ायदे हैं। सबसे पहले तो देखिए आपकी हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है, आपको पता है calcium आपकी हड्डियों को हेल्दी रखती है मेडिसिन, हड्डियों को मजबूत करती है, या फिर कोई आर्थराइटिस है, गठिया की बीमारी है, ऑस्टोमेलेसिया है, ऑस्टोपरिसी ऑस्टोपोरोसिस है, जिसमें कि आपकी हड्डियाँ हड्डियों की डेंसिटी कम हो जाती है, उनका जो है फ्रैक्चर का खतरा बना रहता है। और आपने ये भी देखा होगा जो ओल्ड एज में जैसे कि लोग होते हैं, कई बार ज़रा सा भी गिर जाते हैं तो हड्डी टूट जाती है, जल्दी जल्दी हड्डी टूटने लगती है। तो कहीं ना कहीं भाई इस टाइप से प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपको calcium और विटामिन डी की कमी रहेगी तो। इसके अलावा अगर आपको हड्डियों का दर्द होता है, मसल्स का दर्द होता है, उसमें फ़ायदा करेगी, क्योंकि calcium vitamin D की कमी रहेगी तो हड्डियों का दर्द और मसल्स का दर्द भी बना रहता है। और ये आपको समझ में नहीं आएगा कि भाई ये दर्द क्यों हो रहा है। इसके अलावा नसों को हेल्दी रखने में भी ये मेडिसिन मदद करती है। इसके अलावा जो भी calcium का एब्जॉर्प्शन है उसको बढ़ा देती है, जिससे कि आपकी हड्डियाँ और दांत ये दोनों ही मजबूत रहें और हेल्दी रहें। अब इसके अलावा देखिए ये जो है आपके थायराइड फंक्शन को बेहतर करती है, या फिर जिनको थायराइड वगैरह हो जाता है तो उनको भी भाई इस टाइप से डॉक्टर मेडिसिन देते हैं। इसके अलावा भाई जिन लेडीज़ों को मीनोपॉज या मीनोपॉज के सिम्टम्स होते हैं या आफ्टर मीनोपॉज भी इस टाइप से मेडिसिन दी जाती है। इसके अलावा जो माँ अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं, जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं, वो भी इसको ले सकते हैं। इसके अलावा देखिए ओल्ड एज में तो लेना चाहिए, क्योंकि एक उम्र के बाद अगर हम बोलें तो साठ साल के बाद तो इस टाइप से calcium vitamin D three की कमी आपको होने ही लगती है, लगभग बहुत सारे लोगों में ऐसा देखा गया है। तो आप उस कंडीशन में ले सकते हैं अगर आपकी उम्र ज़्यादा हो गई है तो। अब इसके अलावा देखिए, इसके अलावा ये आपके इम्यूनिटी सिस्टम को भी बूस्ट करती है और हार्ट जो है ना, आपके हार्ट को भी हेल्दी रखने में ये जो है मेडिसिन मदद करती है। इसके अलावा भाई अगर आपकी हड्डियाँ वगैरह टूट गई हैं या फिर फ्रैक्चर हो गया है तो हड्डियों को जल्दी जोड़ने में भी मेडिसिन मदद करती है, तो उस समय भी इस मेडिसिन को डॉक्टर देते हैं या फिर आप ले सकते हैं। तो देखिए ये इसके मेन फ़ायदे थे जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब इधर बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में कैसे लेना होता है। तो देखिए एक टेबलेट आपको जनरली जो है एक दिन में एक ही बार लेना है।
और कुछ कुछ कंडीशन में डॉक्टर इसको एक दिन में दो बार भी लेने को बोल सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है, calcium और विटामिन डी थ्री की ज़्यादा कमी हो जाए तो डॉक्टर कुछ दिनों के लिए आपको एक दिन में दो बार भी लेने के लिए बोल सकते हैं। बाकी इसको एक दिन में एक बार बिल्कुल आप ले सकते हो, कभी भी ले सकते हो, खाना खाने के पहले, बाद में, लेकिन बाद में लेंगे तो बेहतर रहेगा और सिंपल पानी के साथ लेना होता है। आप कौन कौन ले सकते हैं तो मेल, फीमेल, प्रेगनेंसी में या जो अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं, सभी इसको ले सकते हैं, इधर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन प्रेगनेंसी में एक बार फिर भी डॉक्टर से और सलाह कर लें तो बेहतर रहेगा। बाकी बच्चों के बारे में बात करें तो बच्चे भी ले सकते हैं, लेकिन बड़े बच्चे ले सकते हैं जो लोग टैबलेट ले सकते हैं। मान लीजिए दस साल या दस साल से ऊपर का बच्चा है, वो भी एक दिन में एक टैबलेट ले सकता है। बाकी अधिक जानकारी के लिए जो आप डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो इसका साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको मेडिसिन सूट नहीं करेगी तो आपका पेट खराब हो सकता है, शरीर में एचिंग, रैजेस रैसेस वगैरह हो सकते हैं, नोजे टाइप लग सकता है। अगर ये सूट नहीं करेगी तब की बात है। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो आप इस मेडिसिन को लेना बंद कर सकते हैं या फिर अपने डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं। आप कोई दूसरी मेडिसिन पहले से चल रही है तो वो ले सकते हैं कि नहीं, तो बिल्कुल ले सकते हो। कोई भी मेडिसिन आपको अपनी मर्ज़ी से बंद करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन याद रखिए कोई भी calcium और विटामिन डी वाली मेडिसिन बस नहीं होना चाहिए, क्योंकि ओवरडोज हमको किसी भी मेडिसिन या टैबलेट का नहीं करना चाहिए। बाकी इसके पहले से कोई भी चल रही हो, कोई भी हो, आपकी थायराइड की, बीपी की, डायबिटीज़ की, एंटीबायोटिक, कोई आयरन की, ये सभी ले सकते हैं। अब देखिए रिज़ल्ट कब तक मिल जाएगा, तो मैं बोलना चाहूँगा एक महीना लगातार लेकर देखिए या फिर एक से तीन महीने इसको ज़रूर लेकर देखिए। एक से तीन महीने में इसका अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। बाकी फ़र्क जो है आप अगर एक महीना लगातार भी ले लेते हो तो आपको फ़र्क जो है समझ में आने लगेगा। अब देखिए इधर मैं कुछ एडवाइस दूंगा जो कि आपको फॉलो करना है अगर आपको इस टैबलेट या इस मेडिसिन का अच्छा रिजल्ट चाहिए तो। जैसे कि देखिए alcohol, smoking, junk food, fast food, मीठा, ऑयली, बाहर का खाना पीना, ये सब बंद कर दें, ये सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। आप देखिए जो है दूध पीजिए, कम से कम एक दिन में दो बार दूध पी सकते हैं। इसके अलावा वज़न को कम करना है, वज़न अगर बढ़ेगा तो आपकी हड्डी भी कमज़ोर होगी और आपके जोड़ भी कमज़ोर होंगे, आपके जोड़ों में भी दिक्कत होगी। तो वज़न को कम करिए, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज वगैरह करते रहिए। तो दोस्तों इधर मेरा वीडियो ख़त्म होता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और इस टाइप से जो है मैं वीडियो बनाते रहता हूँ। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप देखते रहिए और बने रहिए आपके अपने चैनल में knowledge4indian.